नमस्कार बहुत स्वागत है आपका पॉस माह में पढ़ने वाली अमवस्या को पॉस अमवस्या कहते हैं और अमवस्या थिती पित्री देवों को बहुत प्रिय है पॉस अमवस्या पर अगर तरपन करें स्राद करें तो पित्रों की आत्मा को सांती मिलती है और जोतिर सास के इस बार पॉस अमस्या के दिन खास संयोग बना हुआ है शुक्र बार होने के कारण मालक्षमी की किरपा भी बरसेगी तो इस दिन मालक्षमी का आप पूझा करके कुछ खास प्रयोग भी कर सकते हैं धन प्राप्ति के लिए तो इनस्या प्रारणव्स 22 दिसम्बर 2022 गुरुवार साम 7 बचकर 13 मिनट से होगा और 23 दिसम्बर सुक्रवार की दोपहर 3 बचकर 40 मिनट तक अमस्यातिती रहेगी उद्यातिती 23 दिसम्बर को है इसलिए इस दिन ही कि अमस्यातिती नायीं जाएगी कसुरीं कह जलार पित करें फिर पित्रे देवों के निमित जलार पित करें और संबाव हो तो इस दिन आप उपवास रख सकते हैं न श करना इस दिन जीवन की परिशान 2020 करें आप लोगार निकालाएंगे तो कभी-कभी सक्तित्रů इतने प्रेसानगारा है कि लगता है जैसे अब वशने के कोई रास्ते ही नहीं है आप प्रेसान हैं आखिर कैसे उन तमाम प्रेसानियों से बाहर निकलें जीवन की समस्याओं को दूर करने के लिए अकर टोने टोटके बहुत ज़्यादा आपको परिशां कर रहे हैं तो आंसे बाहर निकलने के रास्ते भी बताए गए है वैसे तो लाल मिर्च का टोटका लाल मिर्च हर किसी के घर में होता है और आपको लेना है लाल सुखी भी मिर्च तो खाने के साथ कई टोटके भी काम आते हैं लाल मिर्च के घर गियस्ती से जीवन में जुड़ी भी तमाम परेसानियों से भी बाहर निकलने में मदद करता है ये मिर्च और कर्ज से भी चुटकरा दिलाता है तो आज हम आपको लाल मिर्च के पांच प्रियोग बताएंगे जो आपके जीवन की बहुत सारे मुस्किलों से आपको बाहर निकलेंगे तो खाने में जितना ज़्यादा जो टेस्ट उसको बढ़ाता है खाना का लाल मिर्च उतना ही ज़्यादा आपके जीवन की समस्याओं से भी बाहर निकालता है और लाल मिर्च का टोटका सत्रूं को प्रास्ट करने के लिए बहुत कारगर होता है अगर आपको बहुत मेहनत करने के बाद सफलता ना मिले तो लाल मुर्च का ये टोटका आप जरूर करें आपको हमें हर वक्त लगेगा जैसे हाँ सब कुछ अब मेरे साथ अच्छा हो रहा है अगर आपकी जीवन में लगातार समस्या या बाधाय आ रही हो तब एक छोटा सा काम कीजिएगा रात में सोने के पहले सनी वार की रात सोने के पहले एक बरतन में पानी ले ले बरतन कोई भी हो सकता है ग्लास है, कटोरी है, मग है, बाल्टी है, कुछ भी ले ले अब इस पानी में 21 लाल मिर्च के बीज डाल दे यानि कि एक लाल मिर्च ले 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 उसमेंसे बीज निकाल ले अब इस पानी में डाल देкими बरतन को अपने सिरहह पी ले दो बेट के ठीक नीके यहां पर सर रखते है वह पर रख धे और बिना पीछे मुड़े घर आ जाए आप देखिएगा आपके जीवन की जो समस्याएं हैं जो बाधाएं हैं वो समात हो जाएगी अब एक और छोटा सा प्रयोग कई बार क्या होता है सत्रू बिरोधी बहुत परिसान करते हैं रातों की नींद खो जाती है तब ऐसे में एक छोटा सा काम कीजिएगा सनिवार की साम आपको चाहिए होगा पांच लाल मिर्च और इसके साथ ही थोड़ा सा सरसों के दाने पीली सरसों थोड़ा सा नमक अब अपने दुसमन का नाम लेते हैं या फिर अगर आपके ऊपर किसी ने कुछ टोणा टोटका किया है आपके घर फिर इसको आप घर से बाहर ले जाकर फेक दें लेकिन आप खुद पीडित हैं अगर आपको लगे कि दुसमन बहुत परिसान कर रहे हैं आपके आप जॉब करते हैं वहां लोग लगे हुए हैं आपके परोसी परिसान कर रहे हैं आपके घर परिवार के लोग परिसान कर र आप मिट्टी दबा दें तो गड़े में लाल मिर्च दबाने से क्या हो जब दबाईएगा उसके पीछे मुड का मत देखिएगा और यह तोटका आपके जीवन से सत्रों का नामू नसा मिंचा देगा बहुत सिंपल है लेकिन इसका आपको क्विक रिजल्टी मिलेंगे तो यह प्रियोग आप जरूर करें क्योंकि यह आपके जीवन से सत्रों का नास करता है लाल मिर्च के बहुत सारे टोटके होते हैं और उन्हीं मेंसे एक और देखिए कई बढ़ क्या होता है आप कर जिसमें फस जाते हैं या फिर आपका पैसा किसी ने ले लिया अब वो देन पढ़ जाते हैं तो उन धन को प्राप्त करने के लिए जो आपका है उसको वापस लेने के लिए आप रोज जो जल देते हैं भगवान सूरी को जल देते समय आप जल में एकईस दाने लालमिर्च के या फिर एक चुटकी उठा ले अब चुटकी में जितना भी आ जाए इसको अगर 21 दिन तक ना कर पाएं अरपीत तो आप के बदले में भी कर सकता है तो यह प्रियोग जब कीजिएगा तो भगवान सुरी से आप अपनी समस्या कहिएगा और उनसे प्रांथना कीजिएगा कि जीवण में जो मुश्किलें हैं जो की समस्या है उनसे आपको मुक्ति दिलाए आपको धनकी मुश्किले अब और प्रिसान ना करें तो जो बिजनस अच्छा ना चले ब्यपार में एकदम घाटा हो रहा हो तब मिट्टी का तीन दिया ले ले एक दीपक में पीली सरसों रखें दूसरे में काला तिल रखें धनिया रखें और हर दीपक में एक एक लाल मिर्श जल दें यानि तीनों दीपक में आपको ठोड़ा-थोड़ा सब्कुष ले लेettsास है और इन तीनों दिकटी का दीपक मिलना वैसे आसान मिल जाएगा तो आप अपने इसे घरते में बना सकते हैं और अपने बैपार वाली जगह में रख दें यूंहीं पड़े रहने दें आपके काम के बैपार की जो बाधाएं हैं जो मुस्किलें हैं वह समाप्त हो जाएगी और आपका बैपार चलने लगेगा बहुत सिंपल है और साथ ही काम की बाधाओं को दूर करने के लिए लाल मिर्च के 21 दाने को लेकर आप एक बरतन में पानी भरके डाल दें और अपने उपर से साथ बार वार कर इसे रोट के उपर भी फेक सकते हैं इससे भी आपके काम दंदे में जो मंदी है वह समाप्त हो जाती है और चलन आपके जीवन की समस्त परिसानियों से आपको बाहर निकलने में मदद मिलेगी तो लाल मिर्च का जो टोटका है हर कारियों की बाधाओं को दूर करता है अगर आपके घर में बच्चे हैं जल्दी नजर दोस्त के पीडित हो जाते हैं तब लाल मिर्च लीजिए तीन अब जो बच्चे पीडित हैं उनके उपर से तीन वार वार कर जलती वी चूले में डाल दें या फिर आप कहीं पर जलाने की वेवस्ता करें वहां पर जला दें तो ऐसा करने से बच्चे नजर दोस्त से बचे रहेंगे और वह जल्दी चीख हो जाएंगे कई बार क्या होता है आपके घर में लोग बीमार होते हैं एक पीजा ही नहीं चोड़ती तब एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा और एक बार भी यह प्रयोग कर लें तो आपके घर की समस्त परेशानीया समाथ हो जाती है आपको चाहिए होगा साथ लाल मिर्च, थोड़े से काले तिल, साथ जय चोटा सा फिटकरी का चोटे-चोटे साथ तुकरे अब सब कुछ एक लाल कपड़े में बांद ले अब इसकी पोटली बना ले और अपने घर में रख दें सनीवार की रात और अगले दिन सुबह घर से बाहर निकलते वे भगवान का ध्यान कर प्रातना करें है प्रभू हमार कस्टों को दूर करें सुख सम्रिद्धी दें और पोटली को किसी पीपल के पेड़ की जड़ में दबा दीजिए पीछे मुड़के मत देखिएगा आपकी परेसानिया आपकी घर से दूर जाती भी आपको नजर आएगी तो यह प्रियोग भी आप जरूर करें जिवन की सम समस्याओं से बाहर निकालता है अगर बैपार ना अच्छा चले लोगों बार बार आपके काम धंदे में नजर लग जाए तब ऐसे में आप एक चोटा सा काम कर सकते हैं साथ लाल मिर्च जो कच्छी वाली होती है सुखी यहां पर नहीं लेनी है साथ लाल मिर्च लेले एक नीमबू ले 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 अब इसको काले धागे के साहरे गूथ ले अपने बैपार अस्थल पर या घर के दरवाजे के बाहर टांग दे हर सफता चेंज करना है कि जो मुस्किले हैं वह समाफ हो जाती है और किसी भी तरह के नजर दोस्से आप बचे रहते हैं वैसे भी या फिर कोई आपका पैसा लेका बैठ गया है दे नहीं रहा तब धन की मुस्किलों से बाहर निकलने के लिए आप भगवान सुरी को एक लोटा जल में एक चुटकी लाल मिर्च के बीज या फिर 11 बीज लेकर आप उसको डाल कर लगातार सुरू करिए आप रविवार के द सुर्णे वाले देव हैं और लाल मिर्च का परियोग जब दुकान ना चले बंदी दुकान है तो हमने आपको बताया है पानी में डाल कर फेकना है लाल मिर्च के बीच उसको भी कीजिएगा आपको इसके मेनिफिट जरूर मिलेंगे हम आपसे भीदा लेते हैं लाल मिर्च हर हाल में आपको हर समस्या से राहत दिलाएगा धन्यवाद